लगे हैं, ऐसी उग्र साधनाएं कर रहे हैं, अपने अहंकार को बढ़ाए जा रहे हैं, आदतों को सुधारना नहीं है। जब मैं बड़ी हुई तो मेरे दिमाग में भी ये चीज चलती रही कि ये होता है क्या, ये होता है क्या। एनीवेज मुझे इसको नहीं देखना है, ये व्यक्ति अशुद्ध है इसलिए इसके खान पान अशुद्ध हैं। और मेरे पिताजी बोलते थे देख वो अशुद्ध है, खान पान शुद्ध नहीं है, और अंदर में विकार इतने भरे हुए हैं, उस विकार को सफाई की नहीं है किसी ने, और कोई मंत्र लेकर के बस करे जा रहे हैं बिना कुछ जाने सुने। क्योंकि गुरु तो सिखाते हैं अपने विकारों को दूर करना, गुरु तो सिखाते हैं स्वभाव को बदलना। जब गुरु उसको सिखा करके तुम्हें स्वभाव नहीं बदलना और मंत्री करते जाना है बिना अपनी मनमानी, तो करो, कोई तकलीफ नहीं, सुधरना ही नहीं है। तो ये सब देख करके जब मैं मैं भी तंत्र साधना कर रही थी, srividya करी करने के बाद फिर मैंने भी बगलामुखी का लिया, संकल्प लिया, और मैंने शायद पहले भी शेयर किया होगा कि क्रोध के बीज अंदर थे, और बगलामुखी जैसे ही साधना बढ़ने लगी, छत्तीस लाख का वो लिया था, संकल्प लिया था बड़े वाले मंत्र का, करीब एक बारह लाख, दस बारह लाख कुछ हुआ होगा, और क्रोध आने लगा, बहुत ज्यादा क्रोध। और सिचुएशन ऐसे घटती है कि आपको फोर्स करती है कि आप अपना वो क्रोध निकाल दो पूरा। तो घटा, ऐसी सिचुएशन घटना घटने लगी, एक के पीछे एक के पीछे एक। इतना क्रोध आया कि दिल किया कि, और मुझे पता है ये शक्ति है, और बचपन से किए हैं तो मालूम है कहाँ पर क्या शक्ति डेवलप हो रही है, अच्छी तरह पता है। जब पता है तो मन में ऐसा आया कि चलो अभी प्रयोग कर दो, और वो जिससे झगड़े हो रहे हैं उसको छोड़ो नहीं उनको। लेकिन ये भी पता है गुरु की आवाज मन में गूंजती है, शक्तियों का प्रयोग अपने लिए नहीं करते, दूसरे के कल्याण के लिए करते हैं। तो कहा पिताजी क्या करूं, बहुत क्रोध आ रहा है, बहुत क्रोध आ रहा है, बहुत क्रोध आ रहा है। पिताजी मुझे समझाते रहे, बिल्कुल कुछ नहीं करेगी, तंत्र यानी तलवार के धार पर चलना, तो इस समय अपने क्रोध को कंट्रोल कर ले तो देखेगी आगे क्या होगा। लेकिन बड़ा कठिन था, बहुत कठिन था। मैंने ऐसा क्रोध मेरे अंदर होगा क्रोध ऐसा मुझे मैंने कभी देखा नहीं था, सच कह रही हूँ, मैंने कभी देखा नहीं था। मुझे लगता था कि मैं तो नॉर्मल हूँ <laughs> लेकिन क्रोध के बीज न जाने कितने जन्म जन्मांतर के हमने अपने चित्त में छुपा करके रखे हैं, हमें पता ही नहीं। ये विकार हमारे अंदर है, पता ही नहीं। क्या केवल व्याकुल किया, मुझे तो वो व्याकुल किया, मैं कितना भी चुप हो जाऊं, है ना, पर तो स्माइल है, लेकिन अंदर में आग का बुलबुला जल रहा है, बस फन है। <laughs> बगलामुखी कर तो ली मैंने कैसे भी, लेकिन ये चीज मुझे परेशान करती रही और मुझे एक मन के अंदर एक भय आ गया। दूसरा बीज आया, भय का बीज। मुझे वो व्यक्ति याद आने लगा जो ऐसे कर रहा था कुछ साधक। मुझे लगा मैं ऐसी तो नहीं हो जाऊंगी, इनकी जैसी तो नहीं हो जाऊंगी, मैं ऐसी तो हूं नहीं। मैंने साधना के पथ पर चल रही हूं। साधना यानी मुक्ति का रास्ता, यानी शांति का रास्ता, आनंद का रास्ता। अगर ये क्रोध आना है, अब क्रोध गया, पीछे से पीछे से भय आ रहा है, तो ये साधना मैं क्या कर क्या रही हूं, क्या अंत में मिलने वाला है? और तीसरी, तीसरे विकार जो लोगों के अंदर आता है, काम का विकार, भर भर के। जैसे ही आप साधना शुरू करोगे काम विकार बढ़ जाएगा आपका। तो मैंने तो देखा है, कितने लोगों को देखा है। एक जिसको कहते हैं ना ट्रांसफॉर्मेशन, उस उन दिनों में मेरे अंदर एक घटना मतलब होने लगी कि ये जो हम साधनाएं कर रहे हैं, मैं जो कर रही हूँ, मुझे एक्सपीरियंसेस बहुत हो रहे हैं, मुझे शक्तियां बहुत मिल रही है, मुझे पावर बड़ा आ रहा है, मैं बहुत कुछ देख पा रही हूँ, सिद्धियां जिसको कहते हैं वो आ तो रही हैं, लेकिन जो मैं ढूंढ रही हूँ आनंद और प्रेम, गाना तो गाते हैं आनंद आनंद नित्य नवीन आनंद, आनंद तो दिख ही नहीं रहा, क्रोध पे क्रोध आ रहा। क्या मिस्टेक हो गई, कहाँ मिस्टेक है? मेरे पिताजी ने कहा कि तुम्हारे अंदर, जब तुम बगलामुखी साधना करती हो, बाहर के लोग तुम्हारे दुश्मन नहीं है, तुम्हारे अंदर के ही ये षड रिपु, जो षड रिपु रिपु यानी दुश्मन, छह दुश्मन तुम्हारे अंदर ही हैं, काम क्रोध। मैंने कहा मेरे अंदर है ये, मेरे अंदर कहाँ है? इसके अंदर ये है। मैं मंत्र जप रही हूँ तो बाहर के सिचुएशन ऐसे बनते हैं तो बहुत आसान है मुझे बोलना, हाँ मैंने बगलामुखी का साधना किया ना इसलिए ऐसा हो गया दूसरे के ऊपर। ये कमजोरियां अगर मेरे अंदर हैं, ये अगर रिपु मेरे अंदर छुपे हैं तो मेरे अंदर कहाँ छुपे हैं, और कब तक मैं दूसरे के ऊपर डालती रहूंगी कि ये कर देगा सफाई। फिर किसी से बात करो तो बोलेंगे अरे गुरुदेव है ना, चिंता मत करो, गुरुदेव कर देंगे। कोई कैसे करेगा? मेरे चित्त के अंदर गंदगी है, उस चित्त की सफाई कोई दूसरा कैसे करेगा? मेरे घर के अंदर अगर गंदगी है तो मुझे ही करना है ना, मेरे चित्त के अंदर अगर गंदगी है तो मुझे ही करना पड़ेगा। मेरे चित्त के अंदर क्या गंदगी है वो मुझे मालूम है, किसी और को नहीं पता है। मेरे अंदर अगर क्रोध आ रहा है किसी के ऊपर, भले मेरा चेहरा मुस्कुराता हो, मेरे को क्रोध आ रहा है <laughs> तो मुझे पता है, किसी को नहीं पता है।
तो सफाई किसको करनी पड़ेगी? मुझे करनी पड़ेगी। लेकिन जब मैं जब मैं किसी देवी देवता को पकड़ती हूँ तो मैं क्या कर देती हूँ, मैं बड़े कन्वीनियंटली उस देवी देवता के ऊपर डाल देती हूँ कि इसकी साधना करने की वजह से मेरा क्रोध का लेवल बढ़ गया, अब इसकी साधना छोड़ दूंगी, अब दूसरे की साधना करूंगी तो मेरा क्रोध कम हो जाएगा। मैंने दूसरे का अवलंब ले लिया, जो सफाई करनी है वो नहीं करी। गीता जब पढ़ते हैं भगवान बार बार कहते हैं काम क्रोध के ऊपर विजय पाओ, काम क्रोध के ऊपर विजय पाओ।